अब मैं अगर आपके जगह होता ना तो Brezza का वी एक्स आई वेरिएंट तो कभी नहीं लेता। उनकी बलेनो ले लो, स्विफ्ट ले लो, कोई सी भी गाड़ी उस सेगमेंट की ले लो। बस एक जगह जो है Tata मार खा जा रही है तो वो खा जा रही है। अपने प्राइस ये सारी चीज़ देखोगे तो कहोगे कि नहीं भाई ये गाड़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी उसके मुकाबले होगी। हेलो भाई, स्वागत है आपका आज की इस नए वीडियो में। तो आपके सामने जो खड़ी है nexon, ये है भाई nexon की न्यू वेरिएंट, जिसे Tata वालों ने नाम दिया है XM+S। अब इस वेरिएंट में आपको जो है XM+S में जो जो सारी कमियां थी वो सारी चीज़ फुलफिल कर देती है इस वेरिएंट में। तो इसके ऊपर तो आपने अपने चैनल पर वीडियोस देख रखे हैं कि आपको क्या प्राइस फ़र्क पड़ती है नॉर्मल इसकी XM S plus XM+S वाली वेरिएंट में। ये दोनों की आपने प्राइस डिफरेंस और फीचर्स जो है डिफरेंस इन पर वीडियो देख रखा है। बट अभी जो बात करें इंडिया में ना, सबसे ज़्यादा सेल हो रही है अपने सेगमेंट में ये गाड़ी। और जैसा कि आप जान रहे हो कि न्यू वाली Brezza 2022 भी आ चुकी है, उसकी भी अच्छी खासी सेल्स रहती है। बट यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग आज देखने वाले हैं इस वेरिएंट से रिलेटेड और साथ ही साथ Brezza की जो 2022 VXI वेरिएंट आती है, इन दोनों में आपको क्या क्या डिफरेंस देखने को मिलते हैं। क्योंकि सबसे पहले जैसा कि आप जान रहे हो Tata की सेफ्टी, Tata की मजबूती, ये सारी चीज़ तो आपसे छिपी हुई है नहीं। बाकी अगर बात करें VXI की, तो उसमें इन दिनों कंपनी वालों ने काफ़ी प्राइस कट या फिर कॉस्ट कट कर लिया है। हालांकि प्राइस तो उल्टे बढ़ा दिए हैं, बट जो है फीचर्स वहां पर कम कर दिए गए हैं। अब बात करें प्राइस की ना, तो ये जो आपके सामने खड़ी है XM+S वाली वेरिएंट, इसकी आपको पेट्रोल की एक शोरूम पड़ जाती है नौ लाख चौहत्तर हज़ार रुपये। वहीं Brezza VXI की आपको एक शोरूम पड़ जा रही है नौ लाख बयालीस हज़ार रुपये, यानी तीस हज़ार रुपये ये गाड़ी आपको पड़ती है महंगी। बट अगर आप प्राइस ये सारी चीज़ देखोगे तो कहोगे कि नहीं भाई ये गाड़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी उसके मुकाबले होगी। अब चलिए तो बात करते हैं पहले फ्रंट की ओर से, फिर चलेंगे साइड, फिर चलेंगे रियर साइड, फिर जो बात है मेन है इंटीरियर में, वो सारी चीज़ इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले तो की से। तो की आपको दिखाएं तो इसमें भाई की मिलती है कुछ इस तरीके की, फ्लिप टाइप की आपको इसमें की मिल जाती है। गाड़ी लॉक करने के, गाड़ी आपको अनलॉक करने के, जैसे कि लॉक और अनलॉक कीजिएगा तो आपकी जो ORVM है वो वहाँ पर देख पा रहे होंगे, तो फोल्ड अनफोल्ड होगी। बाकी आपको हेडलैम्प ऑन करना हो तो ये चीज़ आप प्रेस कीजिएगा तो आपकी जो है हेडलाइट ये चीज़ हो जाती है ऑन, वापस से प्रेस कीजिएगा तो हो जाएगी ऑफ। तो ये आपको इस तरीके की मिलती है चाबी, और जो दूसरी यानी सेकेंडरी की है वो मिलती है इस तरीके की ऐसी। अब Brezza की अगर बात करें तो Brezza में आपको जैसा कि आपने वैगनार इन सब में देख रखा है इस तरीके की, इसी में जो दो बटन्स मिलते हैं वैसी कंट्रोल मिलती है, जिसमें आपको सिर्फ दो बटन मिलते हैं, गाड़ी लॉक करने के और दूसरे अनलॉक करने के। ये जो तीसरी बटन है वो चीज़ इसमें या फिर बूट से रिलेटेड आपको ना ही इसमें मिलेगी ना ही उसमें मिलेगी। तो की के मामले में या फिर की के फीचर्स के मामले में ये गाड़ी निकल जाती है उससे आगे, क्योंकि उसमें सिर्फ दो बटन है गाड़ी लॉक और अनलॉक करने के, इसमें आपको तीन मिलते हैं जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो।
तो फ्रंट में यहाँ पर आपको जो नॉर्मल हेलोजन का सारा सेटअप मिल रहा है, डीआरएल मिल जा रहा है, व्हाइट कलर का इंडिकेटर जो है ये चीज़ आपको मिल रहा है नॉर्मल हेलोजन वाला। अब पहले जो Brezza आया करती थी उसकी बेस वेरिएंट से ही डुअल प्रोजेक्टर एलईडी वाले लाइट हुआ करते थे, जो भाई काफ़ी बवाल लाइट थी, काफ़ी अच्छी खासी वो जो है रात के टाइम में रोशनी कर देती थी। बट कंपनी वालों ने वहाँ पर प्राइस यानी कॉस्ट कटिंग करके नॉर्मल आपको प्रोजेक्टर वाला दे दिया है, हेलोजन वाला हेडलैम्प। जैसा कि सेम आपको इसमें भी हेलोजन का सेटअप मिलता है, उसमें भी आपको फॉग लैंप नहीं मिलेगा, इसमें भी आपको फॉग लैंप नहीं मिलता है। ये जो है ये चीज़ आपको इंडिकेटर मिलता है। तो फ्रंट से दोनों गाड़ी लगभग लगभग सेम कर जा रही है। अब आइए बात करते हैं साइड से। साइड में इसमें जो आपको मिल रहे हैं 16 इंच के स्टील व्हील, इसकी आपको टायर प्रोफाइल मिल जाती है एक सौ पंचानवे बाई साठ आर सोलह। तो 16 इंच के ही स्टील रिम आपको Brezza में भी मिलेंगे, बट इसकी जो चौड़ाई है ये चीज़ आपको भाई कम मिलती है, यानी एक सौ पंचानवे मिलती है। उस पर अगर आप जाते हैं तो वो चीज़ आपको थोड़ी ज़्यादा चौड़ी यानी 215 एम एम के करीब मिलती है। बाकी वाइपर ये सारे चीज़ आपको सेम उसी तरीके की मिलेगी, नॉर्मल वाले मिलेंगे। यहाँ पर आपको जो दूसरी जो चीज़ बात करें जो Brezza की अच्छी है वो चीज़ आपको यहाँ पर मिलती है बॉडी कलर वाले, उसमें ओ आर वी एम, जो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है अगर आप कंपेयर करते हैं इससे, क्योंकि इसमें आपको मैट ब्लैक कलर का दिया गया है। हालांकि इंडिकेटर इसमें भी आपको मिल जाएगा ओ आर वी एम के ऊपर, उसमें भी आपको सेम मिलेगा। और दूसरी चीज़ है डोर हैंडल्स, भाई ये चीज़ भी यहाँ पर उतनी ज़्यादा प्रीमियम फील नहीं होगी, मैट ब्लैक कलर के साथ आती है। बट Brezza में ये चीज़ जो है वो चीज़ आपको बॉडी कलर के ही अच्छे क्वालिटी टाइप की चीज़ मिलती है। बाकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी ये सारी चीज़ 40 से 45 लीटर दोनों गाड़ी में सेम मिलेगी। ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात कर ले तो ग्राउंड क्लियरेंस के मामले में भी ये गाड़ी उससे आगे निकलती है। इसकी आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है 209 एम एम, और अगर Brezza की बात करते हैं तो वो चीज़ भाई आपकी जो है 190 एम एम के पास जाकर जाती है रुक। अब आइए भाई पीछे साइड से बात करते हैं तो यहाँ पर आपको इसमें मिलते हैं शार्क फिन एंटीना। यही सेम चीज़ हो गई, या फिर ये आपकी स्पॉइलर हो गई, या फिर हाई माउंट स्टॉप लैंप हो गई, ये सारी चीज़ आपको उसमें भी इसी तरीके की मिलेगी, सेम देखने को मिलता है। यहाँ पर भी आपको किसी भी तरीके का वाइपर नहीं मिलता है, उसमें भी आपको वाइपर डिफॉगर ये सारा चीज़ नहीं मिलेगा। और टेल लैंप की अगर बात करें तो टेल लैंप इसमें मिलता है एलईडी वाला बेस वेरिएंट से, उसमें भी आपको जो है बेस वेरिएंट से ही कंपनी वाले देते हैं एलईडी वाले। दो जो लाइट है ये आपकी इंडिकेटर और रिवर्स लाइट, ये दोनों इसमें भी नॉर्मल हेलोजन वाले मिलते हैं, और Brezza वाले यानी वी एक्स आई में भी आपको नॉर्मल हेलोजन वाले ही मिलते हैं। अब इसमें भी आपको किसी भी तरीके का रियर कैमरा कंपनी वाले नहीं देते हैं, ना ही उसमें रियर कैमरा देते हैं। बस एक जगह जो है Tata मार खा जा रही है तो वो खा जा रही है अपने पार्किंग सेंसर्स को लेकर। यहाँ पर आप देखें तो एक आपको इस जगह मिल रही है, दूसरी आपको पार्किंग सेंसर्स इस जगह मिलती है। बट भाई मारुति वाले जो है शुरू से अपने बेस वेरिएंट से ही लगभग चार पार्किंग सेंसर्स देते हैं, चाहे आप उनकी बलेनो ले लो, स्विफ्ट ले लो, कोई सी भी गाड़ी उस सेगमेंट की ले लो।
अब ओपन करते हैं इसकी बूट बूट स्पेस की बात करते हैं कि भाई बूट में क्या आपको फ़र्क मिलता है। तो ये सबसे पहले आप देख लें, इस तरीके की आपको की मिल रही है। बट अगर आपको बूट ओपन करना हो तो ये आपकी की किसी काम की है नहीं, क्योंकि अगर मैं इसे अनलॉक भी कर देता हूँ तो ये चीज़ भाई अपनी यहाँ से ओपन नहीं होती है। अगर आपके पास Brezza है तो उसे अगर आप अनलॉक करते हैं तो आपकी जो है टेलगेट वो अनलॉक हो जाती है। इससे आपको ओपन करने का सिस्टम मिलता है इस जगह से, यानी फ्रंट में ही बटन दिया गया है। तो बूट स्पेस इसमें आपको मिलता है साढ़े तीन सौ लीटर का। वहीं अगर बात करें Brezza की तो उसमें आपको 330 लीटर के करीब का मिलता है। तो बूट स्पेस के मामले में भी इस गाड़ी में आपको ज़्यादा बूट स्पेस देखने को मिलती है। इसमें आपको किसी भी तरीके का पार्सल ट्रे नहीं मिलेगा, ना ही आपको ये चीज़ Brezza में देखने को मिलता है। इस जगह आपको मिल जाता है 12 वोल्ट का एक चार्जिंग सॉकेट, इस जगह आपको मिलता है दो हुक, और यहाँ पर मिलता है आपको बूट लैम्प जो है नॉर्मल हेलोजन वाला। अगेन दो आपको हुक इस जगह भी मिल जाते हैं, तीन के जी तीन के जी की आप वेट इसके ऊपर दे सकते हो। अब Tata वाले जैसा कि आप जान रहे हो आपको पंचर किट ये सारी चीज़ मिल जाती है जो देते हैं लगभग हर गाड़ी में। और ये भाई अपनी यहाँ गई है फर्स्ट, तो ये चीज़ और जाएगी पीछे। हम्म तो इसमें आपको जो स्पेयर टायर मिलते हैं वो सेम गाड़ी में जितने इंच के लगे हुए हैं, साथ में जितनी चौड़ाई वाली लगी हुई है, तो ये भाई फिट एंड फिनिश इशू थोड़ी जो है ना यहाँ पर बन जाती है। तो ये चीज़ सारे चीज़ आपको मिलते हैं। अब इसकी जो सीट है ना ये भी फोल्ड नहीं होती है, यानी 50-50 या 60-40 में जब भी फोल्ड होगी तो पूरी होगी। Brezza में भी यही सेम चीज़ आपको देखने को मिलता है, जहाँ पर nexon लिखा हुआ आता है इसी तरीके का अब जो है Brezza में भी Brezza लिखा हुआ वहाँ पर आने लगा है। अब आइए ऊपर साइड, ऊपर में देखते हैं जो चीज़ आपको भाई इसमें एक्स्ट्रा मिलता है वो है इसकी सनरूफ, जहाँ पर काफ़ी लोग के जो है पैसा ये जो एक्स्ट्रा लग रहे हैं वो यूं ही वसूल हो जाएंगे जो होंगे शौकीन इस सनरूफ के। अब चलो भाई इंटीरियर में, इंटीरियर में देखते हैं क्या क्या चीज़ मिलती है। तो सबसे पहले जैसे ही आप इसकी डोर ओपन करते हैं तो ये देखिए काफ़ी वेट इसमें आपको मिलता है। अगर आप Brezza से इसे देखते हैं तो जैसे कि ये देखो खटाक से बंद हो जा रहा है। बाकी इस जगह किसी भी तरीके का रिक्वेस्ट सेंसर ये सारा चीज़ नहीं मिलता है, ना ही आपको इसमें मिलता है, ना ही ये चीज़ आपको Brezza में देखने को मिलेगा। इस जगह सारे विंडो से रिलेटेड कंट्रोल है जिसमें आपको सारे नॉर्मल वाले मिलते हैं, बट ये सारे इलेक्ट्रिक वाले हैं। ओ आर वी एम आपको एडजस्ट करना हो, फोल्ड अनफोल्ड करना हो, ये सारा चीज़ आप भाई यहाँ से कर पाओगे। और डोर लॉक अनलॉक लीवर ये सारी चीज़ मिल जाती है यहाँ पर। बाकी ग्रैब करने के लिए थोड़ी स्पेस यहाँ पर मिल जाती है। यहाँ पर आपको स्पीकर मिलते हैं। इस गाड़ी में टोटल आपको चार स्पीकर मिलेंगे। यहाँ पर बोतल होल्डर होगा, यहाँ पर अम्ब्रेला होल्डर मिल जाते हैं। ये अम्ब्रेला होल्डर उसमें आपको शायद नहीं मिलती है, बाकी एक रिफ्लेक्टर यहाँ पर लगी हुई मिलती है।
अब इसकी जो एक चीज़ निगेटिव लगती है वो लगती है इसके सीट से रिलेटेड, क्योंकि इस जगह आपको हाइट एडजस्टमेंट का भाई सिस्टम मिलता है नहीं। अब ये जो चीज़ है हाइट एडजस्टमेंट वाला, ये चीज़ आपको Brezza में मिलता है, लेकिन tata nexon की इस वेरिएंट में ये चीज़ भाई नहीं मिलता है। बाकी की ये सारी चीज़ लगाने की उसमें भी आपको मिल जाती है, उसमें भी किसी भी तरीके का पुश स्टार्ट स्टॉप वाला सिस्टम नहीं मिलता है। इस तरीके से आप फिजिकल अपना की लगाएं और गाड़ी की आप इग्निशन करें ऑन। यहाँ पर उसमें कुछ कुछ कंट्रोल्स मिल जाता है, जैसे कि एक आपकी ऑटो इंजन स्टार्ट स्टॉप से रिलेटेड, दूसरी साइड ट्रैक्शन कंट्रोल से रिलेटेड और एक हेडलाइट लेवलिंग कंट्रोल। बट यहाँ पर भाई Tata वालों ने हेडलाइट लेवलिंग कंट्रोल भी देना पता नहीं भूल गया है या फिर दिया है नहीं, तो ये चीज़ भाई यहाँ पर मुझे इससे रिलेटेड निगेटिव लगी, तो ये चीज़ कंपनी को यहाँ पर देनी चाहिए थी। अब आइए बात करते हैं स्टीयरिंग व्हील की। तो स्टीयरिंग व्हील पे ऊपर आपको कंट्रोल मिल जाते हैं ये सारे इस इंफोटेनमेंट सिस्टम से रिलेटेड, जो आपको मिलते हैं सेवन इंच के, और इसमें आपको आई आर ए भी मिल जाता है। आपको आई आर ए जो कार कनेक्टेड फीचर है वो चीज़ मिल जाता है, जो आपको Brezza में नहीं मिलेगा। अब यहाँ जो आपको मिल रहा है इंफोटेनमेंट सिस्टम, ये मिलता है सात इंच का, यही सेम साइज का आपको मिलता है Brezza में भी। आपको मिल जाते हैं ऑटो हेडलैम्प से related control, auto rain sensing wiper, ये सारी चीज़ भाई Brezza में है मिसिंग। यहाँ पर देखें तो एसी के आपको कंट्रोल्स मिल जाते हैं जो है मैनुअल वाले। Brezza में ये चीज़ आपको ऑटोमेटिक वाली मिलती है, तो ये चीज़ Brezza में थोड़ी प्लस पॉइंट की तरफ चली जाती है। अब यहाँ पर जो इसमें मिल रहे हैं आपको I R V M, ये भाई काफ़ी नॉर्मल से यानी बेसिक से मिल रहे हैं, बट ये चीज़ आपको Brezza में मिलती है मैनुअल वाली। हालांकि ऑटो डिमिंग तो उसमें भी नहीं मिलती है, बट कम से कम मैनुअल वाली चीज़ मिल जाती है। तो ये चीज़ कंपनी को कम से कम एक मैनुअल दे देते तो क्या हो जाता आपका। इस जगह आपको मिलती है लाइट से रिलेटेड कंट्रोल जो है एलईडी वाली, यहाँ पर आपको Brezza में लाइट नहीं मिलेगी। ये लाइट अगर आपको चाहिए तो वो चीज़ आपको उस गाड़ी में पीछे साइड मिलती है, जो इसके पीछे साइड में नहीं मिलती है, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलते हैं सनरूफ। तो सनरूफ आपको टिल्ट करना हो इस तरीके से होंगे, इस तरीके से अगर आप ओपन करना चाहें, ये सारी चीज़ यानी तीन टोटल आपको कंट्रोल्स यहाँ पर मिलते हैं। इसे बंद कीजिए तो इस तरीके से बंद होगी, बाकी ये चीज़ आपकी मैनुअल बंद होगी। तो अब ये जो है वी एक्स आई वेरियंट वाले जो बंदे होंगे वो चीज़ भाई ये सनरूफ करेंगे मिस। बाकी यहाँ पर तो सारी बात हो गई। सिक्स स्पीड का मैनुअल गियर लीवर आपको मिल जा रहा है इस nexon में पेट्रोल इंजन के साथ। और इसकी अगर बात करें इंजन रिफाइनमेंट की तो वो भाई Brezza से कहीं ना कहीं आपको कम लगेगी, जैसे कि ये देखो, क्योंकि इसमें आपको 1.2 लीटर के मिलते हैं टर्बो चार्ज वाले पेट्रोल इंजन। इस वजह से इसकी जो आवाज़ है वो ज़्यादा आवाज़ करती है, उसकी 1.5 लीटर की मिलती है। और पीछे साइड में स्मार्ट हाइब्रिड का बैज भी मिलता है, क्योंकि उसमें मिलता है स्मार्ट हाइब्रिड वाला इंजन। तो ये आपका टर्बो इंजन है, इसीलिए थोड़ा ज़्यादा आवाज़ करता है। और साथ ही साथ अगर पावर की बात करें तो पावर भी तो भाई आपको इसमें Brezza से ज़्यादा मिलता है।
तो सिक्स स्पीड का मैनुअल, सिक्स स्पीड का ऑटोमेटिक मिलता है। अगर Brezza की बात करें तो Brezza में आपको सिर्फ फाइव स्पीड का मैनुअल और सिक्स स्पीड का ऑटोमेटिक गियर ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलता है। किसी भी तरीके का वायरलेस चार्जिंग पैड आपको इसमें भी नहीं मिलेगा, ना उसमें मिलेगा। बारह वोल्ट का भले ही मिल जाता है, एक आपको यूएसबी सॉकेट यहाँ पर मिल जाता है। इको स्पोर्ट सिटी तीन आपको ड्राइव मोड्स मिल जाते हैं, तो ये चीज़ आपको Brezza में नहीं मिलेगी, ये चीज़ सिर्फ आपको भाई nexon में मिलती है। बाकी मैनुअल हैंड ब्रेक हो गया, यहाँ पर आपको आर्मरेस्ट नहीं मिलते हैं, दो कप होल्डर यहाँ पर और थोड़ी सी आपको कप होल्डर, ये सारी चीज़ कप होल्डर क्या, ये आपकी थोड़ी सी स्पेस यहाँ पर मिल जाती है, एक कप होल्डर आपको यहाँ पर मिलते हैं। आर्मरेस्ट ना ही इसमें मिलती है ना ही आपको उसमें मिलती है, और उसमें भी सेम यहीं पर आपको स्टोरेज स्पेस मिल जाते हैं। बाकी ग्लो बॉक्स की बात करें तो इसमें आपको मिलते हैं कूल्ड वाले ग्लो बॉक्स, जो भाई Brezza में आपको ये चीज़ नॉर्मल टाइप की मिलती है, यानी कूलिंग वाले सिस्टम के साथ नहीं आती है। एयरबैग ये सारे चीज़ तो दोनों में आपको सिर्फ दो ही दो मिलेंगे, भले ही उसकी अगर आप टॉप वेरिएंट पर जाते हो तो वहाँ ज़्यादा एयरबैग्स मिल जाएं, बट इसकी टॉप वेरिएंट में भी आपको केवल दो एयरबैग ही मिलते हैं। अब आइए रियर साइड में, रियर साइड में बात करते हैं। तो रियर साइड यहाँ पर आपको एसी वेंट्स मिल जा रहा है, चार्जिंग सॉकेट नहीं मिल रहा है। सेम इसी तरह का उसमें भी आपको एसी वेंट्स मिलता है, बट उसमें आपको चार्जिंग सॉकेट नहीं मिलता है, जो इस वाले वेरिएंट में Tata ने स्पेशली दिया है। वो चीज़ भाई यहाँ पर दे दिया है कि टू इन वन, यानी यहाँ से भी अगर यूज़ करना हो या फिर पीछे वालों को यूज़ करना हो तो वो चीज़ आप वहीं से कर पाओगे। और रियर साइड से देखें तो कुछ इस तरीके का आपको इसका इंटीरियर लगता है। तो यही सारा चीज़ भाई मिलता है अपने को इस Brezza में और इस tata nexon में। बाकी हेडरेस्ट आपको जो है एडजस्टेबल इसमें नहीं मिलेंगे, फिक्स टाइप की मिलती है, और उसमें आपको दोनों जो हेडरेस्ट है ये मिलते हैं एडजस्टेबल। और सीट की क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी यानी ठीक ठाक ही क्वालिटी कर सकते हैं, अच्छी क्वालिटी उतनी ज़्यादा मिलती है नहीं इसकी फॉर्म की या फिर आपको Brezza की। अब चलिए मेन बात करते हैं भाई इंजन से रिलेटेड कि इंजन कितनी पावर प्रोड्यूस करती है इस गाड़ी की और साथ में उस गाड़ी की। तो ये इंजन बोनेट आपको ओपन करने के लिए यहाँ से करना पड़ेगा ओपन। nexon में आपको दो तरह का इंजन ऑप्शन मिलता है, एक तो भाई मिलता है 1.5 लीटर का four cylinder turbo charge diesel engine, और दूसरा जो अभी आप देखेंगे 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर टर्बो चार्ज, जो अच्छा खासा पावर प्रोड्यूस कर देता है। जैसे कि ये देखिए, ये है आपका 1.2 लीटर का three cylinder turbo charge petrol engine, ये प्रोड्यूस करता है 120 पीएस का पावर और 170 न्यूटन मीटर का टॉर्क। वहीं इसके जगह जो Brezza आती है उसमें तो भाई सिर्फ आपको एक पेट्रोल इंजन का ही ऑप्शन मिलता है, वो प्रोड्यूस कर देता है 105 पीएस का पावर और 138 न्यूटन मीटर का टॉर्क। तो ये पावर फिगर जो है आप देख रहे हो 15 बीएचपी का पावर या 15 पीएस का पावर जो है ये ये ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है आपको Brezza से। और साथ ही अगर टॉर्क की बात करें तो टॉर्क जो है ये प्रोड्यूस कर दे रहा है 170, यानी बत्तीस न्यूटन मीटर ज़्यादा। तो भाई पावर फिगर का जो है ये चीज़ आपको इस गाड़ी को ड्राइविंग करने में अलग ही मज़ा आएगा। वो अलग बात है कि उस गाड़ी की इंजन आपको साइलेंट मिल जाती है, साथ में उस गाड़ी की जो माइलेज है वो आपको ज़्यादा इससे मिलती है। तो चलिए भाई यही सारा चीज़ था हमारी तरफ से इस न्यू nexon के वेरिएंट से रिलेटेड और Brezza के वेरिएंट से रिलेटेड। बाकी आपको कौन सा अच्छा गाड़ी लगता है वो आप हमें कमेंट करके बताएं। अब मैं अगर आपके जगह होता ना तो Brezza का VXI variant तो कभी नहीं लेता, उससे अच्छा भाई अपने को ये वेरिएंट है, कुछ पैसे एक्स्ट्रे दो और ये गाड़ी अपने घर ले जाओ और पावर और टॉर्क इन सारे चीज़ का भाई मज़ा लो। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगले वीडियो तक ड्राइव सेफ, बी सेफ।